Hello friends, welcome to all on my channel जिसका नाम है SHRI education और मैं हूं रवि। तो दोस्तों आज हम क्लॉक पढ़ेंगे जो कि reasoning का पार्ट है। ये लगभग सभी compititive एग्जामों में पूछा जाता है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा एक मैजिकल ट्रिक जिसकी सहायता से आप क्लॉक के सभी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। उसके बाद मैं आपको इसका कंसेप्ट भी सिखाऊंगा जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये ट्रिक बना कैसे। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे चैनल जिसका नाम है SHRI education पर आपको फ्री में सभी compititive exam के लिए वीडियो मिल जाएंगे फुल कोर्स के साथ। उसके बाद आपको किसी भी बुक या कोचिंग सेंटर को रेफ़र करने की आवश्यकता नहीं होगी। बट उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा जिससे मैं आगे जो भी वीडियोस डालूंगा वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा उसका। तो सब्सक्राइब करने के लिए आपके सामने सब्सक्राइब का रेड बटन होगा, उसे क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको डेली दो या तीन वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक, चलिए शुरू करते हैं क्लॉक। सबसे पहले ये देखिए आप कि आपके सामने ये क्लॉक है। क्लॉक होता क्या है? इस क्लॉक में आप देखेंगे तीन सुइयां होती हैं। क्लॉक में कितनी सुइयां? तीन सुइयां होती हैं। ये होती है छोटी वाली घंटे वाली सुई होती है, एक ये मिनट वाली सुई होती है, एक सेकंड वाली सुई होती है। मगर प्रैक्टिकली जो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में वो इन्हीं दो सुइयों के ऊपर पूछे जाते हैं। जो भी क्वेश्चन होंगे इन्हीं दो सुइयों के ऊपर पूछे जाएंगे। तो तीसरी सुई का काम नहीं है जो कि सेकंड वाली सुई है। ठीक है, चलिए क्लॉक में कुछ टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले टाइप वन के क्वेश्चन हम करेंगे। वो कैसे करेंगे वो आपको बताऊंगा मैं। उससे पहले हम अपना एक मैजिकल ट्रिक देख लेते हैं जिसकी सहायता से हम सभी क्वेश्चन क्लॉक के सॉल्व कर पाएंगे। तो मैजिकल फॉर्मूला क्या हमारा, मैजिकल ट्रिक क्या है, आइए देखिए। देखिए मैजिकल ट्रिक, ये हमारा मैजिकल ट्रिक है जिस theta is equal to thirty H minus eleven by two into M, जहाँ थीटा जो है हमारा वो एंगल है। किसमें एंगल है? मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच का एंगल है। मतलब ये वाला एंगल, या तो ये वाला एंगल होगा इसके बीच में या ये वाला एंगल, देख पा रहे हैं आप। और एच क्या है? वो आर की वैल्यू है, और एम क्या है? वो मिनट की वैल्यू है। एग्जाम्पल, जैसे टाइम हुआ एक बजकर पचास मिनट, अभी टाइम इसमें कितना हुआ घड़ी में, एक बजकर पचास मिनट, तो एक क्या है, एच की वैल्यू है और पचास क्या है, एम की वैल्यू है, और थीटा क्या है, इन दोनों के बीच का एंगल है। तो आइए देखते हैं इसमें जो टाइप वन के क्वेश्चन आते हैं वो कैसे आते हैं। आपने मैजिकल ट्रिक देख लिया, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ। मैजिकल ट्रिक हमारा क्या है, theta is equal to thirty H minus eleven by two into M, where H is a hours value and M is a minute value. Okay, let's see type one question. देखिए टाइप वन क्वेश्चन में क्या होते हैं, आपको ऐसा दिया जाएगा question, what is the angle between hour and minute hand for given time. मतलब आपके पास टाइम दिया जाएगा, जैसे एक बजकर पचास मिनट दिया गया, आप पूछा जाएगा इन दोनों के बीच का एंगल कितना है, मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच का एंगल कितना है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, वही मैजिकल फॉर्मूला। मैजिकल फॉर्मूला भी क्या बताया हमने, theta is equal to thirty H minus eleven by two into M. इस क्वेश्चन में देख सकते हैं आप, एक बजकर पचास मिनट है तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, एक हो जाएगी, और एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पचास हो जाएगी। ठीक है, अब इस फॉर्मूले में पुट कीजिए तो थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थर्टी इंटू वन, एच की जगह वन पुट कर दिया, minus eleven by two into M की जगह क्या पुट कर दिया, फिफ्टी। याद रखिए बच्चों, जो भी आंसर आएगा वो नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, मगर हमें आंसर जो लेना है वो पॉजिटिव लेना है। तो मतलब इसका मतलब हमें क्या करना है, इसका मॉड लेना है। क्या करना है, मॉड लेना है। तो ठीक है, सॉल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा, theta is equal to thirty minus ये इससे कट जाएगा, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, टू सेवेंटी फाइव। तो टू सेवेंटी फाइव, तो थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, thirty minus two seventy five is nothing but minus two forty five, minus two forty five इसका मोड रहेगा। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, two forty five degree angle. Angle कितना आ गया, टू फोर्टी फाइव। इसका मतलब टू फोर्टी फाइव एंगल या तो ये वाला होगा या ये वाला, मगर हम देख सकते हैं ये एंगल क्या वन एट्टी से ज़्यादा है तो एंगल यही होगा। तो ये कितना हो जाएगा, टू फोर्टी फाइव। इस तरीके से आप ये भी एंगल निकाल सकते हैं। इस एंगल को निकालने के लिए क्या करेंगे आप, 360 माइनस टू फोर्टी फाइव कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, जो कितना हो जाएगा आप देख सकते हैं वन वन फाइव डिग्री। कितना आ जाएगा, वन वन फाइव डिग्री। होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में टाइम कितना है, बारह बज के पंद्रह मिनट हुए हैं। बारह बजकर कितना मिनट हुआ, पंद्रह मिनट। तो एच की वैल्यू बताइए कितनी हो जाएगी, वेरी गुड बारह हो जाएगी। एम की वैल्यू फिफ्टीन हो जाएगी। चलिए अब इन दोनों के बीच का एंगल कितना आ जाएगा, थर्टी इंटू बारह minus eleven by two into, तो थीटा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, थर्टी इंटू बारह, ये टू हो जाएगा। मल्टीप्लाई करने का भी आपको शॉर्ट tricks बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में कि मल्टीप्लाई कैसे शॉर्ट तरीके से करते हैं, ठीक है। यह आपका कितना सिक्सटी फाइव है, ठीक है। इसकी सहायता से आप निकाल सकते हैं, जो भी एंगल आएगा इसके बीच का एंगल आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। मगर याद रखिए जो वैल्यू लेंगे आप मॉड की वैल्यू लेंगे, तो इस तरीके से क्या बता देगा, इसके बीच का एंगल, या एंगल ये वाला बताएगा या ये एंगल ये वाला बताएगा। अगर ये वन एटी से ज़्यादा हुआ तो ऑब्वियसली ये नीचे वाला एंगल बताएगा, अगर वन एटी से कम आंसर आया तो इसका मतलब ये आंसर बताएगा, ठीक है। तो बहुत ईजी है, आप सॉल्व कर सकते हो। तो थर्ड क्वेश्चन देखिए आप, थर्ड क्वेश्चन में क्या टाइम दिया हुआ है, पाँच बजे हुआ, घड़ी में कितना टाइम हुआ, पाँच बजे। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, what is the angle between minute hand and hour hand at five o'clock. तो पाँच बजे पूछा जाएगा कि पाँच बजे दोनों सुइयों के बीच का एंगल कितना है। तो वही मैजिकल ट्रिक की सहायता से सबसे पहले एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे फाइव हो जाएगी, एम की वैल्यू कितनी है जीरो, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, thirty into five minus eleven by two into H, M की वैल्यू कितनी है जीरो, तो कितना हो जाएगा थीटा इज इक्वल टू एक सौ पचास डिग्री, मतलब वन फिफ्टी डिग्री। तो ये देख सकते हैं लेस देन वन एट्टी है तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल है, ये एंगल कितना है वन फिफ्टी डिग्री, तो ये वाला कितना हो जाएगा थ्री सिक्सटी माइनस वन फिफ्टी, मतलब दो सौ दस डिग्री। चलिए ठीक है, अभी तो आपने इसका ट्रिक पढ़ा, टाइप वन का ट्रिक पढ़ा, हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में इसका कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट से अगर सॉल्व करें तो कैसे होगा, वो थोड़ा लेंदी मेथड है, उसका यूज एग्जाम में नहीं करेंगे, उसका यूज एग्जाम में नहीं करेंगे, एग्जाम में यूज तो ट्रिक का करेंगे, मगर हमें जानना ये बहुत जरूरी है कि कंसेप्ट, ये ट्रिक आई कहाँ से, कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी है। पे क्लिक कीजिए तो पार्ट टू इसका मिल जाएगा वीडियो का, ठीक है। तो उससे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जो पार्ट टू आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। Thank you.